नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama T V पे, मैं पूनम आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पंद्रह नवंबर झारखंड स्थापना दिवस और जनजाति गौरव दिवस के मौके पर रांची जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस यात्रा के मद्देनजर तैयारी अभी से जारी है। इस दौरान प्रधानमंत्री रोड शो कर सकते हैं। रांची एयरपोर्ट से पीएम मोदी सड़क मार्ग से होते हुए बिरसा मुंडा स्मृति पार्क तक पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा कई मायनों में अहम है। पीएम खूंटी में भगवान बिरसा की जन्मस्थली उलीहातू भी पहुंचेंगे। पीएम के आगमन, प्रस्थान और अन्य कार्यक्रमों से जुड़ी जानकारी अब तक तय नहीं है। इस संबंध में भी आधिकारिक तौर पर राज्य को भी जानकारी नहीं दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा और राज्य स्थापना दिवस के मौके पर होने वाले कार्यक्रम को लेकर तैयारी जोरों पर है। कार्यक्रम की तैयारियों को लेकर मुख्य सचिव ने राज्य के आला अधिकारियों के साथ बैठक की है। बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम को भी विस्तार से चर्चा की गई। इसी बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रोड शो पर भी चर्चा हुई। प्रधानमंत्री मोदी अगर रोड शो करते हैं तो इसके लिए विशेष तैयारी करनी होगी। बिरसा मुंडा स्मृति पार्क में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीस से पच्चीस मिनट तक का समय बिता सकते हैं। इसके बाद पीएम के राजभवन जाने की चर्चा भी है। यहां प्रधानमंत्री पंद्रह से बीस मिनट वहीं रुक सकते हैं। राजभवन से पीएम एयरपोर्ट चले जाएंगे, जहां से हेलीकॉप्टर के जरिए वे खूंटी के उलीहातू में भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली के लिए रवाना होंगे। यहां के बाद प्रधानमंत्री खूंटी के बिरसा स्टेडियम में एक जनसभा को संबोधित कर सकते हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।